सो आज मेरा विशातोहानू ए समझाणा है कि कलेबश गोडन कोईफिसंट नू कम्प्यूट कीवे कीती जावे ए तुहानू बहुत सार्या परोबल मस्तो बिना जानन दी जरूरत है जो अटोमिक मोलिकुलर फिजिकस नूकलियर फिजिकस विच हान तुसी अपरिशियेट नहीं करोगे ठीक है इसलई इस कोरस विच दबाए है कि तुहानू कलेबश गोडन कोईफिसंट जासी जी कोईफिसंट दा मुलांकन करन विच अपना हाथ रखना चाहिदा है जीवे की ए जानया जान्दा है इसलई असी पिछले लेक्चर विच पहला ही वेख चुके हाँ असी की देख्या है असी अनगपलड बैसीज नू देख्या है जिस द्वारा मैं एक एह रही हां कि कि इत्थे दो पार्टिकल हान एक एंगुलर मोमेंटम जे एक नाल अते दूसरा एंगुलर मोमेंटम जे दो नाल एही कोरोस्पॉंडिंग मैगनेटिक क्वांटम नमबर दे नाल तुसी एना स्टेटस दा टैंसर पर ओड़कट लिख सक्दे हो जिसनू तुसी इस दे बराबर लिख सक्दे हो जिवे आम तौर ते लिख्या जान्दा है जे एक जे दो, एम एक एम दो दो सिस्टम असनू एंगुलर मोमेंटम जे एक अते एंगुलर मोमेंटम जे दो नाल जे A स्टेट जे 1 M1 अते जे 2 M2 नाल सबंदत है ता तुसी एक टैंसर पर ओड़कट ले सकदे हो अनकपलड स्टेट लई अपरेटरस दा कमपेटीबल सेट की है कमपेटीबल सेट है A जे 1 सक्वेर्ड जे 2 सक्वेर्ड जे 1 Z जे 2 Z है इसलेई A स्टेट सारे चार आपरेटरांदी एक सिमुल्टेनिस आईगन स्टेट है जे तुसी जे 1 Z लेंदे हो अते इसनू जे 1 J 2 M1 M2 ते आपरेट करो ता एस आनू M1 H क्रास J 1 J 2 M1 M2 दिन्दा है सिमिलर्ली जे 2 Z लेई A कलियर है अते जे 1 सक्वेर्ड तो हानू J 1 M2 जे 1 M2 जे 1 M2 पलसिक H क्रास स्क्वेर्ड दवेगा अते सिमिलर्ली जे 2 M2 देवेगा ता A इस कमपेटिबल सेट दी एक साइमल्टेनियस आइगन स्टेट है ठीक है इसलई A अनकपलड 22 ससी अते साढ़े कोल एक कपलड 22 स्वी सी साढ़े कोल एक कपलड 22 सी जित्थे तुसी अब्बयास दियां कुछ परोबलमस वेखियां सन जित्थे तो हाडे सपिन ओर्बिट कपलिंग है जा तो हाडे कोल SC.SP है जित्थे A परोटोन इलेक्रोन सिस्टम है जो इन्ट्रेकट का रहा है मैंनू यकीन है कि तुसी इहना विचो कुछ परोबलमस वेखियां हान जित्थे दोना सिस्टम स्वीच कार इन्ट्रेक्शन हुन्दी है ओर्बिट मोमेंटम अते स्पिन एंगूलर मोमेंटम विचका डू सिस्टम इन्ट्रेक्शन हुन्दी है जो अजहे के से स्विच एक स्पिन ओर्बिट कपलिंग है तुसी जो परोबलम कीती है उस विच अनकपलट बैसी स्नालकाम ना करन लेई ए सुविदा जनक है तुसी जान दे हो कि अनकपलट बैसी से एल डाट आसदी आईगन स्टेट नहीं है मैंनू यकीन है कि तुसी इस दी जांज कीती होवेगी जह कर तुसी परोटोन इलेक्रोन सिस्टम ले कीता है तुसी sp.se लिया होवेगा अते जेकर तुसी अनकपलड सिस्टम ते अपरेट करन दी कोशिश कर दे हो, जे इलेक्ट्रान, जे परोटोन M, इलेक्ट्रोन M, परोटोन केड़ा है ए एक आइगन स्टेट सी, ए कोई आइगन स्टेट नहीं सी, खास तौर ते M में लई जो अद्दा है अते MP लई जो माइनस अद्दा है मैंनों यकीन है कि तुसी ए जांच लिया है इसलई ए जेनरल तौर ते कुझ कोईफिसंट दे नाल, समान स्टेट दे इकवल नहीं है ता ए एक आइगन स्टेट नहीं है, अनकपल बैसी से एक आइगन स्टेट नहीं है, असी इसलई की करदे हां कि ए देखनदा एक होर तरीका की है कि ए आइगन स्टेट नहीं होवेगी, जे कर तुसी ऐसी Z-Component operator, Z-Component लेंदे हो, अते तुसी SC.SP कर दे हो, एक आइगन स्टेटर की है, SCZSP आपरेटर स्नाल कम्यूट करदा है, तो हानू इस बारे सोचन दी लोड नहीं है, सानू जिस बारे सोचन दी की लोड है सिरफ Electron Spin Operator की एक अम्यूट करदा है, एक अम्यूट नहीं करदा, सिमिलरली जे कर मैं परोटोन आपरेटर्स Z-Component, SC.SP लवाता एक अम्यूट करदा है, ता एस से फर्दे इकोल नहीं है, एस से फर्दे इकोल नहीं है, जो डफल बारे की है, जे तुसी SCZ, पलस SPZ लेंदे हो, एक अपरेटर की है, एक अपरेटर की है, एक अपरेट करदे है, एक कपलड सिस्टम दा, कुल, जेड कम्पोनेंट है, वी डबल्यू ए कोल हैमिल्टोनियन विच इस तरह कपलिंग कीता गया है, कम्पोनेंट बैसीस नाल सबंदत कमपेटिबल सेट नाल काम करना वदिया है, तो हानू परेरित करंदी कोशिश है, कपल बैसीस महतव पूरण क्यों बन जान्दा है, जदों, इंट्रेक्शन्स हुंदिया हान, ता एस आनू दस्ता है, कि कपल बैसीस दा, कुल एस जेड होवेगा, फार्मली तुसी इसनू एस सी जेड पलस एस पी जेड लिख सकदे हो, पर मैं तो हानू दस्या है, कि जदो तुसी इसनू स्टेटस ते, अनकपलड बैसीस विच आप कीवे करना है, ए सिरफ इलेक्ट्रोन स्टेट ते आपरेट करेगा, अते ए पटोन स्टेट ते इक आइडेंटिटी आपरेटर होवेगा, अते इथे ए इलेक्ट्रोन स्टेट अते परोटोन स्टेट ते आइडेंटिटी आपरेटर होवेगा, जो ए आपरेट करेगा, ए त तुसी इस साइड नू देख दे होता परोटों दा मेगनेटिक क्वांटम नंबर की है। तुसी सिरफ कुल S-Z जान दे हो। की ए ठीक है। तुसी असल विच हाल नहीं कर दे। कुल S-Z बनाउन वाले। इंडिविजुल पीसस की हन्ता कपलड बैसीस। लई कमपेटिबल सेट की है कपलड बैसीस। कुल J-Z है। जो की आम तुसी इसनू जे 1-Z पलस जे 2-Z दे रूप विच लिख सकदे हो। जो तुहान नू इसते सही टांगनाल याद रखना चाहिदा है। तुहान नू ए किवे अपरेट करना चाहिदा है। ए एक ओपरेटर है, कमपेटिबल सेट बारे की दूजा है। जे सक्वियर्ड कुल J-Sक्वियर्ड अते जे 2-Sक्वियर्ड ता तुसी इत्थे कमपेटिबल सेट नू जे 1-Z दो सेमी कोलन जे अते आम दे रूप विच लिख सकदे हो। अते मैं इसनू याद रखन लई ए कोशिश कर दी हां कि ए एक कपल बैसीस है ता मैं डिसकवर्ड किता है। ए ज़रूरी नहीं है पर जिननाचिर तुसी याद राख सको ठीक है कि एक कपल बैसीस है। जो कि ए मैंनू पूरा सही नहीं दास सकदा कि की इलेक्ट्रोन स्पिन मैगनेटिक क्वांटम नंबर की है अते परोटोन मैगनेटिक क्वांटम नंबर की है पर ए मैंनू कुल एक दस्ता है ता इसनू कपलड केहा जानदा है। तुसी ए हाल नहीं कर सकदे की की हान तुसी इसनू हाल कर सकदे हो पर फिर तो हानू एक तो दुज्य ताक जान दे बैसीस विच तबदीली करन दी जरूरत है अते एक तो दुज्य ताक बैसीस दे इस बदलानू कलेबश गोर्डन मैट्रिकस केहा जानदा है अते असी आज जो नादा मुलांकन करन जा रहे हां। इसलेए ए जे एक सक्वेर्ड जे दो सक्वेर्ड जे सक्वेर्ड अते जे जेड दी साइमल्टेनियस आइगन स्टेट है। दोवे इकोल बैसिस हान बराबर क्यों इस दी डायमेंशनलिटी? बिल्कुल पहला दे एक। शायद ठीक नहीं किता है, मैंनू ए ठीक करना चाहिदा सी ठीक है इसलेई, मैंनू इसनू पूरा करन लेई, लिखन देओ, क्योंकि तुसी फसर टाइम सिख रहे हो, इसलेई तुसी जे इक जे दो, जी एम, ले सक्देओ तुसी इत्थे एक, आइडेंटिटी स्टेट लिख स सक्देओ, ता तुसी की कर सक्देओ, जीवे, तुसी ए समझ सक्देओ, की मैंकी लिख रही हाँ ठीक है, ए एक आइडेंटिटी स्टेट है, जो जे इक जे दो, जी एम, मल्टिपल आइंग कर दे होए, ए इस दे बैसी स्टा पूरा सेट है, ए एक आइडेंटिटी आपरेट है, इसलेई इसनु दुबारा, समेशन बटा एम मिक कैम दो दे रूप विच लिख्या जा सक्दा है, तुसी इस इनर पर ओड़कट नु ले सक्देओ, अते लिख सक्दे हो, मैं सिरफ इसनु इसना लिया है, अते मैं केटी नु इस साइड लियादा है, क्योंकि ए नंबर है, जो एक अनवीनियंस है, एक करवदी वर्तों होई है, पर असल विच सिरफ एंगुलर है, दो बेस टेट दा एक इनर पर ओड़कट है, ए तो हानु किसे किसम दा कोईफीसंट देवेगा, अते एक कोईफीसंट ओ है जिसनु असी कहन दे हा, कलेबश गोर्डन मैट्रिकस एलिमेंट, इसलई असी इस तरीके नाल, सी जी, मैट्रिकस, एलिमेंट लिख दे हा, जा कुझ किताबां इसनु जे एक, एम, एक, जे, दो, एम, दो, जे, एम, लिखा दिया नहान, ता साड़ा उदेश यहना एलिमेंटस दा मुलांकन करना है, साड़ा उदेश, सी जी मैट्रिकस दे एलिमेंटस दा मुलांकन करना है, अते असी ए करांगे, ता सी जी कोईफिसंट दे मैट्रिकस एलिमेंटस दा मुलांकन करांगे, जो फार्मली तौरते दिता गया है, अते पिछले लेक्चर विच असी एवी जांच कीती है कि असी कोईफिसंट नानजीरो है, सिरफ ता ही जदो मैगनेटिक कौांटम नमबरदा जोड अनकपलड बैसीस, मैगनेटिक कौांटम नमबरदे कपलड बैसीस विच जोड़ जानदा है, अते ए मैं एवी केहा है कि तुसी कोल अंगूलर मोमेंटम, माइनस इंडिविजोल जड कंपोनेंट अंगूलर मोमेंटम ते काम कार सकदे हो ए असल विच सिफर है, अते जे सबस्टिट्यूट करो ता जे जड इस बैसीस ते काम करना पसंद करेगा, जे एक जड अते जड जड इस बैसीस ते काम तुसी परापत करोगे M-M1-M2 टाइमस, ओना दो स्टेटस दे इनर परोड़कट, ओना दो स्टेटस दा इनर परोड़कट सी जी कोईफिसंट है, अते ओ नान जीरो है, सिरफ उदो जदो M एकोल हुंदा है, M1 पलस M2 दे ठीक है, ता इत्थे असी आखरी लेक्चर खतम कीता कुल एंगुलर मोमेंटम विच M दी मैकसीमम वैलियू की है, जो M मैकस तो वद नहीं हो सक्दी है, जे एक पलस J2 की ए सही है, इसलिए साढ़े कोल एक बैसीस है, जे एक जे दो, M जा M दो, अते फिर एक होर बैसीस एक्विवेलेंट बैसीस है, जे M किडा है, जिसनु मैं ए याद रखनली करव लगा रही हां की एक कपल बैसीस है, अते CG कोईफिसंट, कुझ नहीं पार जे वैलियू जे दो, M मते दो, J1, J2, J4, J, M दी, इनर परोड़कट है, जो की CG कोईफिसंट है, अते A नानजीरो है, सिरफ ता सिरफ जे कर, M1 पलस M2 M दे इकोल होवे, हुण इस कांडिशन दे नाल M मैकसीमम की है, A स्टेटस, M मैकसीमम है, J1, M2 मैकसीमम J2 है, अते A कांडिशन, M1 पलस M2 M होना चाहिदा है, मैंनू दस्सेगा कि M मैकसीमम वद नहीं हो सक्दा, A J1 पलस J2 होना चाहिदा है, कलियर है, M मैकसीमम दो पार्टिकल दे, एंगुलर मोमेंटम, दा जोड है, जे एक पार्टिकल एक एंगुलर मोमेंटम है, जे दो पार्टिकल दो एंगुलर मोमेंटम है, जोकी कपलड बैसी स्विच, मैकसीमम वैलियू मैगनेटिक कौांटम नमबर इस तरह होनी चाहिदी है ता जेकर तो हाड़े कोल ए मैकसीमम होना होवे A जे M स्टेट अर्थपूर्ण है जेकर जे M दे इकोल है मैकसीमम राइट ता जे मैकस्वी जे 1 पलस जे 2 होवेगा ता असी उस मैकसीमम स्टेट नू ले लवाँगे आओ मैकसीमम स्टेट जे 1 जे 2 लईए जे इकोल जे 1 पलस जे 2 M इकोल जे 1 पलस जे 2 A सिरफ J1 जे 2 M 1 इकोल 2 J1 M 2 इकोल जे 2 नाल प्रापत कीती जा सक्दी है A इको इक सम्भावना है कि A कोईफीसंट इसनू इक बनावेगा इसनू असी इक वदी होई जा मैकसीमम स्टेट कहन दे हाँ वदी होई स्टेट अनकपलड बेसिस है अते A कपलड बेसिस है अते 80 ओना दो स्टेटस नू बराबर रखांगे जो शुरुवाती पोईफीसंट इसले कोईफीसंट CG कोईफीसंट जो वदी होई स्टेट कपलड बेसिस नू वदी होई स्टेट अनकपलट बेसिस नाल जोड़दा है इक हुंदा है इसलई इस पाशा विच एसदा की अरत है जे कर तुसी इसनु जे एक विच लिख दे हो इसनु तुसी जे दो लिख दे हो ए जे एक पलस जे दो होवेगा अते ए जे एक पलस जे दो दे इकोल होवेगा ए मतलब है कि ए एक बनन जा रहा है इसलई जो मैं इते लिख्या है कि असी CG नू दो दे इकोल लवांगे इसलई ए अनकपलड स्टेट है अते एक कपलड स्टेट है अते ए दोवे बराबर हान M value एक दे स्टेपस विच मैं कसीमम value तो काट जावेगा इसलई तुसी वदी होई state तो unit एक नाल कटा दिता है तुसी एक कीवे कर दे हो कि तुसी इसनू lowering operator द्वारा कर दे हो जो जे माइनस है cool जे माइनस कपलड बैसीस है अनकपलड बैसीस जे एक माइनस पलस जे दो माइनस है जे कर तुसी अजेहा कर दे हो ता तुसी अपने M मैकसीमम तो M नू एक यूनिट द्वारा कटा सकदे हो A O है जो असी करन जा रहे हा ठीक है ता आओ असी एक magnetic quantum नंबर वाली स्टेट ते कोनसिडर करिये जो मैकसीमम वैलियू तो एक काट है ता जो जे 1 पलस जे 2 माइनस इक होवे एक वार जदो A M जे 1 पलस जे 2 बन जान्दा है ता माइनस इक हुन्दा है अते असी कुल जे नू जे 1 पलस जे 2 लेया है जो अजे वी उस स्टेट नू इजाज़त देवेगा तुसी सहमत हो अते फिर वी उस स्टेट नू इजाज़त देवेगा ठीक है ता असी इस नू दो तरीक्या नाल परापत कार सक्दे हाँ पहला तरीका की है अनकपलड बैसी स्विच जे कर तुसी M1 नू जे 1 M2 नू जे 2 माइनस एक लव ए एक तरीका है जो एक खास M परापत करदा है M नू M1 पलस M2 M नू जे 1 पलस J2 माइनस एक होना चाहिदा है इथे दो संभावना वाहान M1 इकोल जे दे 1 M2 M2 इकोल जे 2 माइनस एक दुजी संभावनावा M1 जे 1 माइनस एक है अते M2 जे 2 है इसले एक योजना बद तरीका है जिस विच असी स्टेपस नू कटाउन दे जान दे हां अते ए देख सक्दे हां की डेजे ने रैसे इसकी हान केहणियां दो स्टेटस योगदान पा सक्दिया हान उप्रोकत M value जे लई दो संभावनावा दस्ती है जो मैं वी कहा कि कुल जे 1 है A J 1 पलस जे 2 हो सक्दा है क्योंकि वदी होई स्टेट दी कांडिशन है मैं इस तो उपर नहीं जा सक्दी होर संभावनावा मेरे कोल जे नू जे 1 पलस जे 2 माइनस एक लेंड दीवी हो सक्दी है क्योंकि स्टेट जे M जे नू माइनस M तो पलस M जा M जे तो कट जा इकोल होना चाहिदा है की ए ठीक है कोई होर संभावना है इसलई इस तरीके नाल अग्गे वद्दे होए तुसी अनकपलड बैसी स्विच सारिया संभावित डीजानरेसी अते स्टेटस नू निर्तारित कर दे रह सक्दे हो जो कुल मैगनेटिक क्वांटम नंबर विच योगदान पा सक्दी आहान म केड़ा है ऋते तुसी को लेंब तो हेठा नहीं जा सक्दे a माइनस j 1 माइनस j 2 होणा चाहिदा है तुसी a वदा नहीं सक्दे सहमत हो जेकर j j 1 पलस j 2 है ता तुसी माइनस j 1 पलस j 2 तो पलस j 1 पलस j 2 अते 1 दे स्टेपस ते जा सक्दे हो जो एक angular momentum algebra restriction है मान लव कि असी convenience ले लेंदे हाँ तुसी दोवानू momentum दे equal angle दे रूप विच ले सकदे हो जा तुसी ओनाविच चो एक नू दुझे particle angular momentum तो काट ले सकदे हो अते इस किसम दा degeneracy मुलांकन जो असी इत्थे कीता है तुसी इसनू करंदी कोशिश कर सकदे हो अते तुसी देखोगे की maximum degeneracy lower angular momentum तो वद नहीं होवेगी ठीक है ए ओ जांच हन जो तुसी कर सकदे हो उदारन ले जांच करो कि जे 1-2 हो जावेगा अते जे 2-1 हो जाए ए मैंनू दस्ता है कि क्योंकि जे 2-1 है maximum degeneracy तिन होनी चाहिदी है इस दा मतलब होवेगा की degeneracy पंज है पर जदो असी लिखन दी कोशिश कर दे हाता असी degeneracy नू तिन तो वद नहीं करांगे जिवे की इथे इस सार्नी विच पलाट कीता गया है एम मैकस 2 पलस 1 जो 3 है जी एम मिनिमम माइनस 3 है तुसी एक decreasing step अनुसार step पस्विच जा सकदे जदो तक एम मिनिमम ते नहीं आउंदा जो 2 एक सिफर माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3 है किसे? दित्ते गई एम लई एम 1 पलस एम 2 दे योगदान की हान एम 1 के एम 2 एम दे इकोल होना चाहिदा है ठीक तुसी सारे एम 1 पलस एम 2 दे एम इकोल होननू फोलो का रहे हो अते ए दरसाउंदा है कि एक खास्तिन लई ए एक वदी होई state होवेगी ए एक dimensional है जे कर तुसी एम नू दे इकोल लेंदे हो ता दो समभावना वाहान तुसी एम 1 नू 2 अते एम 2 नू सिफर जा दुज्य पासे राख सकदे हो जे तुसी एम दे इकोल इक लव तो हानू ए याद रखना चाहिदा है कि एम 2 माइनस 1 सिफर अते पलस एक तो वैलियू लवेगा अते एम 1 माइनस 2 माइनस 1 सिफर पलस एक अते एक दो तो वैलियू लवेगा तुसी हुण समझ गए हो जे कर तुसी ए लेंदे हो ता एक को एक समभावना है ता एक अनविनसिंग है कि जे कर जे 2 जे 1 तो कट है ता स्टेटस दी मैकसीमम डिजैनरसी जो एक खास एम विच योगदान पा सकदी है इस केस विच तिन है इसलेई तो हानू कितेवी 5 दी डिजैनरसी नहीं मिल दी अब बयास लेई हाथ ते एक होर जांच करन ली जे एक नू तिन बाए दो अथे जे 2 नू अध्दा जा कुछ होर लेलव अथे देखो डिजैनरसी की है जांजे 21 पांच बाए दो जे 2 नू इक होंड लेई अथे देखो कि डिजैनरसी की है सिरफ तो हाड़े लेई एस आरनी देखो डिजैनरसी स्कीवे है इस डेटा तो की असी जे मिनिमम निर्थारत कार सक्दे हां डीजानर इसी तिन एक किसम्दा इंडिकेट है की जे मिनिमम विच कुझ तुसी जानदे हो की केड़ा एक केड़ा तिन डाइमेंशनल है इसले रफली असी इस इलेबरेट उदारन तो जे मिनिममम जान दे हा, पर मैं पिछला टाइम तो हाडे लई एक अब्यास वज्जों वी कहा सी मैं तो हानू की दस्या की कपलड अते अनकपलड बैसी स्ले एक को जहे होन लई डाइमेंशनलिटी दी वर्तों करो जे मैं कसनू जे एक पलस जे दो लव अते जे मिनिममम निर्तारत करो मैं एही कहा ता जे कर तुसी अजेहा कर दे हो सिरफ एक सिंपल समेशन तो हानू की मिलेगा ता जो तुसी इसनू लेफट हैंड साइड परापत करो अते इसनू जे एक पलस जे दो दे इकोल कीता जावे जे कर तुसी इसनु बराबर करदे हो ता तुसी दिखा सकदे हो कि जे मिनिमम जे 1- जे 2 दा मोड है जे कर जे 2 जे 1 तो कट है ता तुसी जे 1- जे 2 लिख सकदे हो ए त्यान खिचदा है कि जे 1 एकोल 2 लई अते जे 2 एकोल 1 लई जे 1 माइनस जे 2 एक है अते ए 3 डाइमेंशनल है डीजानरेसी स्वध क्यों नहीं होई या एक किसमदा इंडिकेशन है पर इंडिपेंडेंटली जे वैलियू मैंकसीमम जे वैलियू दोवा पार्टिकलस दे ओना दो एंगुलर मोमेंटम दा जोड है मिनिममम जे वैलियू डिफरेंस दा पाजिटिव होवेगा ठीक है जे कर जे 1 जे 2 तो वड़ा है ता ए जे 1 माइनस जे 2 है जोकी मिनिममम जे वैलियू है जे कर जे 1 जे 2 तो छोटा है ता ए जे 2 माइनस जे 1 कलियर है जे 1 जे 2 तो छोग चिज़ भीया जे 2 तो ठे 1 above 7 जे 2 ने 3 तो छोटा है 6 जे 1 चर्म ही कि लैजनस जे 1 चर्म हैUP